नमस्कार आईए आज मैं आप सबको मिलाता हूँ त्रिपुरा के एक असली हिरो से इसका नाम है स्वपन देख बर्मा आपके सामने स्वपन देख बर्मा और उसकी छोटी सी बिटिया सुमती जो तीसरी कख्षा में पढ़ती है ये अत्यंत गरीब परिवार का है अत्यंत गरीब है घर रहने जैसा नहीं है शरीर पर ढंके पहनने के कपड़े नहीं है परिवार में अत्यंत विपन दता है तीन दिन पहले सोला तारीक को जब इन्होंने एक बहुत बड़ा एतियासिक काम किया उस दिन सुबह से इनके घर में खाना नहीं बना था खाने के लिए कुछ नहीं था रोज जंगलों में जाना, जंगलों में जाकर बांबू के शूट्स निकाल कर उनको और कुछ कंदों को निकाल कर, मार्केट में लाकर उनको बेचना और जो भी 10-20 उर्पया मिले उससे अपने घर को चलाना ये स्वपन दे बर्मा का रोज का काम है परिवार को चलाने के लिए जंगलों में घोर महनत करनी पड़ती है इसी तरह से जब 16 तरीक को अपने घर से शाम को निकला था उसने जो रेलवे ट्रैक है पहाडों के उपर अंबासा रेलवे स्टेशन के बाद में मुंगिया कामी एक रेलवे स्टेशन आता है इसके बीच में जो railway track है उसको उसने देखा कि पट्री तो है लेकिन पट्री के नीचे की सारी मिट्टी और पहाड पूरी तरह से धस गया है और पट्री हवा में लटक रही है उसके तुरंग ध्यान में आया कि यहां से जब train गुजरेगी तब एक बहुत बड़ा accident होगा और खाई है पूरी train खाई में गिरने की संभावना है जिस train में कम से कम दो से ठाई हजार लोग खचाकच भरे हुए रहते हैं यह धर्मनगर से अगर तला यह शाम के समय आने वाली एक शटल सर्विस ट्रेइन की इस ट्रेइन का आने का वो समय था सोपन को खतरा समझ में आ गया वो रेलवे ट्रेक पर खड़ा रहा उसके पास दिखाने के लिए कोई कपड़ा नहीं था तो जो शर्ट फटा हुआ शर्ट उसने पहना था उसको निकाल कर उसने लहराना शुरू किया दो घंटा पहले तो इंतजार करता रहा ट्रेन के आने का उसके बाद में दूर से जब उसको ट्रेन का हॉर्न सुनाई दिया उसने अपना शर्ट एक हाथ में लिया और कमर को जो गमच्छा बांधा था उस गमचे को भी निकाल कर दूसरे हाथ में लिया और दोनों हाथ से लहरा कर मोटर मन की तरफ इशारा करना शुरू किया मोटर मन को लगा शायद कोई पागद व्यक्ति है और इसलिए वो रुक नहीं रहा था स्वपन को ये भी ध्यान में आ गया कि मोटर मन मुझे गंभीरता से नहीं ले रहा है तब उसने और एक बहुत बड़ा सहस पुर्ण काम किया अपनी बिटिया जो सुमती उसके साथ थी बाजु में खड़ी थी उसको खीच कर उसने अपने सामने खड़ा किया और अपनी बेटी को सामने जब खड़ा किया तब मोटर मन के ध्यान में आ गई कि कुछ गंभीर बात है और उसने ब्रेक लगाया और गाड़ी को खड़ा किया और जब नीचे उतरने के बाद देखा कि क्यों इसने रुका है तब वो गदगद हो गया और उसने इसको धन्यवाद दिये ये बात सोशल मीडिया के माध्यों से पूरे देश और दुनिया को पता चली हमने उनका घर ढूंडा और मैं त्रिपुरा के एक चैनल पीवी 24 को बहुत बहुत बधाई देता हूँ ये पहला चैनल है कि जिसने उसको ढूंड कर आगरतला में लाकर अपने टीवी चैनल पर उसका इंटर्वियू किया नहीं सिर्फ इंटर्वियू किया इस व्यक्ति को इसके बेटी और साथियों के साथ आगरतला और आजुबाजु का परिसर घुमाने का काम किया इस व्यक्ति ने सारे जिन्दगी में साथ किलोमेटर दूरी पर जो अगरतला शहर है वो भी आज तक नहीं देखा था जो आज उसने पहली बार देखा मेरे प्यारे भाईों और भेनों ये एक बहुत बड़ा हीरो है दो हजार लोगों की जान अपने जो प्रेजेंस आफ माइंड से जान को खतरे में डाल कर अपने बेटी के जान को दाउपर लगा कर लोगों के जान बचाने वाला ये वास्तविक में एक महान वीर पुरुश ये महाराजा बीर विकरम किशोर मानिक्य की धरती है जहां पर मानिक्य वंच्य के राजाओं का राज रहा है जिनोंने हमेशा समाज के लिए काम किया है कभी भी राजा का राजापन नहीं दिखाया समाज के लिए समर्पित इस राज्य के राज्या रहे है उसी राज्य में इ 20,000 रुपय का एक चेक मैं इसको देता हूँ ये भी बताना चाहूंगा कि इनका आज तक कोई बैंक अकाउंट नहीं है कि अकाउंट दो दीन में खुलेगा और वो चेक और मैं आप सबसे निवेधन करता हूं मैं इनके डिटेल्सस जैसे ही अकाउंट खूलेगा मैं मेरे फेस्बुक पर दूंगा इनके परिवार को कड़ा करने के लिए इनके घर को खळा करने के लिए इनकी बच्चियों की पढ कर दान करें उनके अकाउंट में पैसे डाल सकते हैं जैसे ही अकाउंट खुलेगा मैं सारे डिटेल्स मेरे फेस्बुक के माध्यम से सारी दुनिया को साजा करूंगा लेगिन मैं चाहता हूं कि इस वीर का असली सन्मान होना चाहिए इसके जिसने हजारों लोगों की जान किया यह आगे चलके कोई स्पोर्ट्स में आगे आये कोई डॉक्टर बने कोई इंजिनियर बने कोई कलाकार बने लेकिन अपने जिंदगी में अपने पिता का नाम रोशन करें जिन्होंने अनपढ़ होते हुए भी इतना प्रेजेंस आफ माइंड दिखाया अरे हम तो रा मैं इसको सलाम करता हूं स्वपन्दा और अशंख धन्यवाद आपको इस फेस्बूक लाइब के माध्यम से लाखो लोग इनको हिंदी नहीं समझ में आता है बांगला इनको थोड़ा बहुत समझ में आता है इनकी मातुरु भाषा कॉक बोरुख है जो मैं पूरी तरह से न आपको केसे लग रहा है बाहिनाना अच्छा लग रहा है बता रहा बता रहे अच्छा लग रहा है तुमा गह से को लगछे है हो ब्हु निय करते है plein हुं कि जु बोलते पारें पूर्थ आप पूर्थ हमारे राज़ा के लोकप्रिया मुख्यमंतरी विपलब देप जी से निवेधन करूंगा राज़ा के उपमुख्यमंतरी जिश्टु देप बर्मा जी से निवेधन करूंगा कि जरूर त्रिपुरा सरकार की तरफ से इन्हें इनाम दिया जाए और संभव हो तो इनको त्रिपुरा सरकार में कोई ना कोई नोकरी दी जाए क्योंकि जिसने त्रिपुरा की दो हजाद लोगों की जान बचाई है उस परिवार को खड़ा करना त्रिपुरा सरकार का भी एक करदोब्य बनता है मैं उनको ये कमिनिकेशन जरूर करूंगा क्योंकि इन्होंने अभी एक इच्छा व्यक्त की है कि मैं बहुत गरीब हूँ मेरे लिए कोई एक नौकरी ढूलिए इतना तो हमारा देश जरूर कर सकता है बहुत बहुत धन्यवाद हमस्कार